हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे पास ये देख लीजिए एक फ़ोन आया हुआ है Oppo A5, जो कि दोस्तों पूरी तरीके से डेड कंडीशन में है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग Oppo A5 का Motherboard Replace करने वाले हैं और साथ ही जानने वाले हैं दोस्तों इसका प्राइस क्या रहता है Motherboard का, आप डेड फ़ोन को किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं और आपको Motherboard कितने प्राइस का पड़ेगा, सारा कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाले हैं आप किस तरीके से Motherboard Replace कर सकते हैं Oppo A5 का। तो वीडियो में पूरा एंड तक बना दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। साथ में आपको बेल आइकन ज़रूर दबा देना है। दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन है, कोई और प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और आप हमें INSTAGRAM में फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों touch, display, motherboard, camera, folder से रिलेटेड, बैटरी से रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी करनी हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। रेट पता करने हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों जो हमारे पास Motherboard अवेलेबल होते हैं वो लिमिटेड स्टॉक ही आते हैं, दो या तीन या चार पीस ही आते हैं। तो दोस्तों आपको इसलिए मैं फटाफट से कमेंट करो इसलिए बोलता हूँ क्योंकि आ, फिर वो उसके बाद दोस्तों आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं कुछ टाइम के बाद, तो फिर वो टाइम लगता है Motherboard को आने में। तो जैसे दोस्तों अभी Poco X3 Pro, X3 का Motherboard काफ़ी दोस्तों मिल ही नहीं रहा, तो काफ़ी मेरे पास कमेंट आ रहे हैं Poco X3, X3 Pro के लिए Motherboard के लिए। दोस्तों का मेरे पास खुद तीन या चार फ़ोन पड़े हुए हैं जिनके हमें Motherboard Replace करने हैं Poco X3, X3 Pro। तो अभी Motherboard की जो Poco X3 के Motherboard है वो अभी आ नहीं रहे हैं, तो थोड़ा सा टाइम लग जाएगा दोस्तों। तो जैसे ही आएंगे तो आपको अपडेट मिल जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको फ़ोन को ओपन करना है Oppo A5 को, और उसके बाद सिंपली क्या करना है, आपको Motherboard बाहर निकाल देना है। काफ़ी आसान है दोस्तों, आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने Motherboard बाहर निकाला है। कई जो Motherboard रहते हैं उनमें दोस्तों आपको कैमरा भी मिल जाएगा, लेकिन कई में Motherboard में आपको कैमरा नहीं मिलेगा, तो आपको पुराने ही कैमरे लगाने होंगे। तो जैसा कि दोस्तों इस Motherboard में कैमरे नहीं है तो हम इसके पुराने ही कैमरे लगाए यूज करेंगे। दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन है, कोई और प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और आप हमें INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे ही दोस्तों आप न्यू Motherboard लगाएंगे तो आपको सबसे पहले कैमरे लगाने हैं, उसके बाद अदर अदर कनेक्टर लगाने हैं और जो लास्ट में है दोस्तों उसको आपको बैटरी कनेक्टर लगाना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है।
तो ये हमने फिट कर दिया है। तो इसमें जो ये दोस्तों आप जंपर वायर देख रहे हैं, ये नेटवर्क की जंपर वायर है, तो हम इसे भी चेंज कर देंगे। लेकिन अभी आपको हम Motherboard चेंज करके ही दिखा रहे हैं कैसे आप डेड फ़ोन को Motherboard चेंज करके इसे ऑन कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों फ़ोन ऑन हो गया है, जो कि अभी थोड़ी देर पहले डेड कंडीशन में था कंप्लीट। तो ये देख सकते हैं दोस्तों आप, फ़ोन ओपन हो गया है। तो इस तरीके से दोस्तों Oppo A5 में हम Motherboard Replace कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको भी ये Motherboard चाहिए तो दोस्तों Motherboard आपको पड़ने वाला है ये पच्चीस सौ रुपये का Oppo A5 का। तो जिसे भी चाहिए दोस्तों फटाफट से कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास आपको पता ही है लिमिटेड स्टॉक रहता है। तो जिसे भी चाहिए फटाफट से कमेंट करो। और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाओ, ताकि दोस्तों हम ऐसा कंटेंट लाते रहें Motherboard से रिलेटेड, डेड फ़ोन से रिलेटेड। तो उसके लिए आपको दोस्तों बेल आइकन ज़रूर दबा के रखना है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। दोस्तों मैंने इसका प्राइस बता दिया है, तो अगर बाय करना है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। धन्यवाद।